Good evening friends, welcome to ambitious Baba. तो हम लोगों ने जो एक नई सीरीज शुरू की है computer क्लासेस की, आज उसका क्लास नंबर टू है और रिस्पांस काफ़ी अच्छा है आप लोगों का और बहुत ही अच्छा लगता है। एफर्ट्स जब रिजल्ट्स में कन्वर्ट होते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत। तो कम से कम इस एफर्ट से क्या हो, एटलीस्ट किसी का रिजल्ट कन्वर्ट हो। आप लोगों में से computer क्लासेस के क्वेश्चन सारे कंप्लीट कर लो आप लोग computer क्लासेस। तो क्लासेस नंबर टू है जिसमें आज हम लोग देखेंगे computer hardware. लास्ट क्लास हमने कहाँ छोड़ी थी? Computer hardware को पढ़ाने के बोला था कि आपको नेक्स्ट क्लास में हम computer hardware कवर करेंगे। तो आइए इस क्लास में हम लोग computer hardware को टॉपिक को कवर करते हैं। और देखो एक बार फिर से मैं बता दूं दो चीज़ें कि हम लोग इसको पूरी पूरी बेसिक को कवर करेंगे, बेसिक कंप्यूटर्स को कवर करेंगे, जिससे आपको computer पता है या नहीं पता है, दोनों ही कंडीशन में आप कंप्यूटर्स के computer के सारे क्वेश्चंस को सारे क्वेश्चंस को आंसर करने में कैपेबल हो जाओगे। ठीक है, तो यहाँ आरआरबी और RBI एग्जाम्स लिखा जा रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ एग्जाम्स के लिए, कहीं भी बेसिक computer क्लासेस के क्वेश्चंस आपको अगर आते हैं तो आप उसको सॉल्व कर लोगे। ठीक है, और जो भी आ, मैंने एक पीडीएफ के बारे में जिक्र किया था कि आपको कैप्सूल्स रखे हुए हैं ambitiousbaba डॉट कॉम के साइट पे, उसका रुपीज़ टेन है। ठीक है, टेन है वो एक्चुअली पर कैप्सूल्स नहीं है, पर कैप्सूल नहीं है, पूरा पूरा आपका पीडीएफ आपको दस रुपये में मिल जाएगा। तो आप आराम से उससे ले सकते हो और उसको लेकर एक बार रिवीजन कर सकते हो रिवीजन के लिए। ठीक है, क्वेश्चंस के लिए टेस्ट ambitiousbaba डॉट कॉम है और दोनों ही का दोनों ही का जो लिंक होगा, टेस्ट का और टेस्ट का और आपके कैप्सूल्स का, वो नीचे कमेंट सेक्शन में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, तो ये सब चलिए ये तो बातें हो गई। तो अब हम लोग क्लास नंबर टू पे आएंगे। लेकिन क्या हम लोगों ने कहा था कि हम लोग इस पूरे क्लास में इसके बाहर आपको computer पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो जैसा हम लोग क्लास वन को जहाँ पे हम लोगों ने छोड़ा था, आज वहाँ पे पहले क्वेश्चंस को रिवीजन करते हैं। ठीक है, तो क्लास नंबर टू सबसे पहले हम लोग क्लास वन का रिवीजन करेंगे। ठीक है, तो देखो क्वेश्चन आपके सामने है, दस ब्लैंक। मुझे पेन का कलर पेन का कलर चेंज करने दो कि आपके लिए विजुअल हो। Okay, so now this is the science blank X is the science that attempts to produce machine that display the same time of intelligence that humans do. वो साइंस का नाम बताइए जिस साइंस से उस तरह की कोशिश की जाती है कि वही रिजल्ट सामने आए जैसा कि मशीन ना करके उसे इंसान ने किया है, मशीन ने ना करके उसे किसी इंसान ने किया है, ह्यूमन ने किया है। तो इस क्वेश्चंस कहीं पढ़ते ही आपको उसका आंसर मिल जाएगा, that is known as the artificial intelligence.
एआई। एआई क्या टेक्निक है? एआई वो साइंस है जो कि कोशिश करती है कि कोई भी रिजल्ट जो आ रहा है वो लग, वो आता तो मशीन से ही है, लेकिन ऐसा, ऐसा रिप्रेजेंट हो कि इसे ह्यूमन ने किया है। तो that is known as the artificial intelligence. तो आपका पहला क्वेश्चन यहाँ तैयार हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन हम लोगों ने लास्ट क्लास में कवर किया था। That are specially designed computers that perform the complex calculations extremely rapidly. बहुत तेज कैलकुलेशन करने के लिए इनमें से कौन सा computer यूज करते हैं? Servers, super computers, laptops, mainframes, none of this. Mainframes के लिए आपको बताया था कि मैंने कि ज़्यादा लार्ज डेटाबेस के लिए यूज करते हैं, तो यहाँ पे आप मेन फ्रेम्स को हटा दो। सर्वर्स में सब कुछ होता है, लैपटॉप्स आपके बिल्कुल परफॉर्म करने के लिए होता है, इसमें कोई भी वो प्रॉब्लम नहीं है। तो सुपर computer, एक बार फिर से रुको, यहाँ पर सारा इरेज करके आपको आंसर टिक करता हूँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यहाँ पे सुपर computer. तो super computer are the specially design computers that perform complex calculation extremely rapidly. तो आप क्लास वन के वीडियो को फिर से देखो, अगर आपको थोड़ा डाउट है तो उस स्लाइड पर होल्ड करो, उस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लो और वहाँ पे देखो बिल्कुल क्लियरली लिखा हुआ है कि सुपर computer किस तरीके का परफॉर्मेंस को इवेलुएट करता है। फिर आते हैं एनालॉग कंप्यूटर्स के बारे में। एनालॉग computer मैंने आपको उस दिन बताया था कि देखो डिजिटल और analogue, digital is a discrete and analogue is a continuous. ये दो वर्ड आपके हमेशा दिमाग में रहना है, जैसे ही ये रहेगा आप कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे एनालॉग और डिजिटल से। अब यहाँ पूछ रहा है एनालॉग computer क्या करता है। Analog computer input is first converted to the digital form. देखो अगर एनालॉग computer है तो डिजिटल फॉर्म में कभी भी कन्वर्ट नहीं होगा, ठीक है। Output is display in the digital form नहीं हो सकता, जब पहला और सी नहीं होगा तो ऑल ऑफ द नहीं हो सकता। Input is never converted to digital forms, तो मतलब ये इसका आंसर है। तो थर्ड का आंसर है बी, ठीक है। Who design the first electronic computer? First electronic computer E N I A C है, मैंने बताया था E N I A C. Class one फिर से देखो, ई एन आई सी जो computer है इसको किसने डिजाइन किया था? James Presper Eckert and John W Mauchly, ठीक है। अगर आपको याद होगा तो ये वैन, वैन न्यूमन का भी मैंने नाम लिया था। ये क्या किए थे? ये computer आर्किटेक्चर को डिजाइन किए थे, computer आर्किटेक्चर को डिजाइन किए थे, ठीक है। तो इस तरह क्वेश्चन अगर तुम देख रहे हो तो सारे ऑप्शंस को ऐसे ऐसे काटना शुरू कर दोगे तो आंसर सही मिल जाएगा। तो ठीक है, एक बार फिर से इसको कर देते हैं। यहाँ पे input is never converted to digital form, यहाँ पे आंसर है C. Then this final question आज का रिवीजन का, the personal computer industry was started by I B M. ये बिल्कुल साफ साफ बोल्ड में लिखा हुआ है। तो आज आपके पाँच क्वेश्चन यहाँ तैयार हो गए, ठीक है, क्लास वन से। फिर अभी जो हम लोग पढ़ेंगे उसको क्लास थ्री में रिवीजन करेंगे। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं क्लास नंबर टू।
Class number two, main parts of computer, इसको मैंने वहाँ पे थोड़ा सा ब्रीफ में स्टार्ट कर दिया था। स्टार्ट करने के लिए मैंने बोला था कि आपके पास तीन रूम है। computer को समझने के लिए आपको बस तीन चीज़ का ध्यान रखना है। पहला कि एक जो इनपुट होता है, दूसरा वो जो प्रोसेसिंग यूनिट होता है, प्रोसेसिंग यूनिट को हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कि क्या होता है, और दूसरा ये कि तीसरा ये कि आउटपुट क्या होता है। जैसे कि आप जूस की दुकान पे जाते हो, जूस वाले की दुकान पे जाते हो और जूस वाली दुकान से बोलते हो कि एक गिलास जूस दे दो, तो सबसे पहले वो यहाँ से आपको फीड करता है, जूस के लिए फल डालता है। क्या डालता है? फ्रूट्स डालता है। फ्रूट्स क्या है? इनपुट है। फिर उसके यहाँ से जूस निकलता है, रस निकलता है, फ्रूट का रस। तो जूस क्या है? आउटपुट है। बीच में जो, जो इसको फ्रूट को जो जूस में यानी कि सॉलिड को जो लिक्विड में कन्वर्ट किया, वो एक मशीन है। मतलब यहाँ पे इसको बोलते हैं processing unit, PU, processing unit, ठीक है। तो ये, ये तीन ही पूरा पूरा कोई भी काम करोगे तो आप उसका तीन ही फंडा है। तो तीन फंडे में इनपुट और आउटपुट को हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन इनपुट आउटपुट पढ़ने से पहले ये समझो कि हार्डवेयर क्या है। देखो बहुत ही सिंपल तरीके से अगर आपको बताया जाए, बहुत ही बेसिक लैंग्वेज में बताया जाए, अगर आपको फर्स्ट इंस्टेंट आपका जो काम करेगा, फर्स्ट इंस्टिंक्ट जो आपका काम करेगा, अगर उससे आप सोचोगे तो हार्डवेयर वो कंपोनेंट होता है computer का, हार्डवेयर वो कंपोनेंट होता है computer का जिसको टच किया जा सके। सॉफ्टवेयर वो कंपोनेंट होता है computer का जिसको टच नहीं किया जा सकता। Touch, physical touch, physical touch किया जा सके उसे हार्डवेयर बोलते हैं, फिजिकल टच नहीं किया जाए सॉफ्टवेयर बोलते हैं। Tangible assets and intangible assets, ठीक है। अब हार्डवेयर, अब जैसे कि अब एक बेसिक से क्वेश्चन उठा लो, hard disk drive, hard disk drive को आप टच कर सकते हो, यस, तो क्या है वो? हार्डवेयर। मदरबोर्ड आप टच कर सकते हो। अब ये मत बोलो कि नहीं नहीं आ, मैं कर मदरबोर्ड को कैसे टच कर सकते हैं, मदरबोर्ड तो CPU के अंदर रहता है। नहीं नहीं, ये कंसेप्ट नहीं है। कंसेप्ट ये है कि अगर CPU को खोल देते हो तो मदरबोर्ड को टच कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो ना, लेकिन क्या CPU को खोल सकते हो तो उसका जावा प्रोग्रामिंग को टच कर सकते हो, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को टच कर सकते हो, एक्सेल को टच कर सकते हो? नहीं, एक्सेल को टच नहीं कर सकते हो, ठीक है। एक्सेल एक प्रोग्राम है, वर्ड एक प्रोग्राम है, जावा एक प्रोग्राम है, तो ये सब सॉफ्टवेयर्स हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग बात कर रहे हैं हार्डवेयर्स की। तो पहले तो हार्डवेयर पे आ जाओ, तो हार्डवेयर ये सारे हो गए। अब अब आपके अब इस हार्डवेयर में अब आपका ये डाउट होगा कि कौन सा हार्डवेयर को हम लोग इनपुट डिवाइस बोले, कौन से डिवाइस को हम लोग आउटपुट डिवाइस बोले। किसी भी चीज़ जिससे मैं जिससे प्रोसेस में इन किया जाता है, प्रोसेस में इन किया जाता है मतलब अंदर जाया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं इनपुट। और किसी भी चीज़ से प्रोसेस से बाहर आया जाता है उसको बोलते हैं आउटपुट।
ठीक है। अब देखो आप mouse को जब यूज करते हो तो mouse से क्या करते हो, आप डेटा डालते हो, mouse से आप डेटा डालते हो, डालते हो तो mouse से आपका इनपुट हुआ। keyboard से आप डेटा डालते हो, इनपुट हुआ। जॉयस्टिक से आप डेटा डालते हो, इनपुट हुआ। इमेज स्कैनर, स्कैनर खोलते हो, स्कैनर को खोलते हो, खोल के वहाँ पेज डालते हो, पेज के स्कैन करते हो, मतलब आप computer को कुछ दे रहे हो तो मतलब वो इनपुट हुआ। वेबकैम में आप अपना फोटो लेते हो, फोटो अपना वहाँ भेजने के लिए रेडी हो जाते हो, उसको इनपुट बोलते हैं। ग्राफिक्स टैबलेट, माइक्रोफोन्स, ये सारे इनपुट हैं। तो अब आपके अंदर एक क्वेश्चन होगा कि आउटपुट क्या है। आउटपुट देखो क्या है, आप जो ये डिस्प्ले देख रहे हो, अभी आप यूट्यूब पे चैनल पे जब ये वीडियो देख रहे हो तो आप ये डिस्प्ले देख रहे हो, तो आपके लिए डिस्प्ले क्या हो रहा है, कहाँ हो रहा है, या तो लैपटॉप में हो रहा है, या तो monitor में हो रहा है, या तो मोबाइल में हो रहा है। तो that display unit is output. Printer, आप प्रिंटेड फॉर्मेट में निकालते हो। लाउड स्पीकर, मतलब अगर यहाँ देखो तो यहाँ पे कोई डेटा, यहाँ पे डेटा डिजिटल फॉर्मेट में देख रहे हो आप, यहाँ पे डेटा को आप प्रिंटेड फॉर्मेट में देख रहे हो, और यहाँ पे डेटा आप वॉइस फॉर्मेट में देख रहे हो, सुन रहे हो, ठीक है। लेकिन सारे फॉर्मेट जो है आपको कुछ आउटपुट दे रही है, ठीक है। बोथ कौन सा ऐसा डिवाइस है जो कि इनपुट भी हो सकता है, आउट भी हो सकता है। बहुत छोटा सा एग्जांपल है hard disk drive. Hard disk में आप क्या करते हो, computer ऐसे लगाए, लैपटॉप होगा सभी के पास, या जिनके पास भी लैपटॉप है, computer है, आप इसमें हार्ड डिस्क कनेक्ट करते हो, हार्ड डिस्क कनेक्ट करके हार्ड डिस्क के डेटा को इसमें कॉपी करते हो। तो यहाँ पे आपने हार्ड डिस्क डेटा को जब आपने कॉपी किया तो ये आपका इनपुट डिवाइस हो गया। यही डिवाइस इनपुट डिवाइस की तरह काम करने लगा। आप क्या करते हो, लैपटॉप में लैपटॉप से डेटा ट्रांसफर करते हो हार्ड डिस्क में। अभी आप इसको फॉर्मेट करने वाले हो या आप इसको अभी किसी को दे, दोस्त को देने वाले हो, तो आप अपने यहाँ से डेटा निकालते हो या हार्ड डिस्क में कॉपी किए। तो फंक्शन एक ही है कॉपी, लेकिन आप यहाँ से यहाँ कर रहे हो तो इनपुट है, और जब आप लैपटॉप से अपने हार्ड डिस्क में कर रहे हो तो ये आउटपुट है, ठीक है। तो कौन सा डिवाइस है जो इनपुट आउटपुट दोनों में काम कर सकता है? सारे स्टोरेज डिवाइस, सारे स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। Floppy disk drive, hard disk drive, optical disk drive, teleprinter, ये सब होता है, ठीक है। देन बात आती है computer बसेस की। Computer बसेस मतलब computer चैनल्स होते हैं, शॉर्ट रेंज के चैनल्स होते हैं, R S two thirty two, P C I, U S B. देखो U S B pen drive वाला पोर्ट देखते हो आप, पेन ड्राइव के लिए पोर्ट देखते हो। फिर आप एक चीज़ नोटिस करोगे अपने लैपटॉप में या computer में आपको एक ऐसा करके जैक मिलेगा, इसको ईथरनेट पोर्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ईथरनेट पोर्ट। ये किस लिए यूज होता है, कौन बताएगा? ईथरनेट पोर्ट। देखो अब आने वाले सालों में लोग ईथरनेट पोर्ट को भूल जाएंगे, क्योंकि अब सब कुछ जो है, जो पूरी पूरी जो आर्किटेक्चर है वो वाईफाई पे आ गई है। वाईफाई मतलब वायरलेस पे आ गई है। ये सब भी आगे देखेंगे, अगर आप लोग कोई भी डाउट होगा तो आप पूछ लेना, ये वायरलेस पे देखेंगे। लेकिन ईथरनेट पोर्ट क्या कनेक्शन है? वायर्ड कनेक्शन है। वायर्ड कनेक्शन है मतलब आपके घर में अगर इंटरनेट है, किसी भी, किसी भी सर्विस प्रोवाइडर का इंटरनेट है, तो आप ध्यान देते होगे कि आप लैपटॉप या डेस्कटॉप में एक केबल आता है और उस केबल को लगाते हो, जहां ये लगाते हो वो port R S two thirty two port है, मतलब ईथरनेट पोर्ट है।
इसमें और भी चैनल्स है, R S four four eighty five, four two thirty two, ये सब चीज़ आपको पढ़नी नहीं है अभी, बाद में देखेंगे, ठीक है। तो ये लॉन्ग रेंज के लिए इथरनेट पोर्ट हो गया, R S two thirty three short terms के लिए, शॉर्ट रेंज के लिए, ठीक है। ये सीरियल केबल होता है। आ, आप अगर लैपटॉप देखो या अगर आपके पास CPU है तो CPU में जाके देखना एक शॉर्ट पिन आता है, नाइन पिन कनेक्टर्स बोलते हैं, नाइन पिन कनेक्टर्स बोलते हैं, किसी किसी में फोर्टीन पिन कनेक्टर्स आते हैं। ये क्या होता है, ये आपके यहाँ से CPU से आपके monitor में लगा रहता है, आपके CPU से, मतलब CPU जो नीचे लगा हुआ है और नीचे रखा हुआ होगा टेबल के, और यहाँ monitor लगा होगा, यहाँ से यहाँ की जो केबल लगी रहती है ये आपके इससे वीजीए, वीजीए केबल या डीवीआई केबल ये सब में लगा रहता है। जो वीजीए केबल जो होता है ये नाइन पॉइंट कनेक्टर होता है, उसको आर एस टू थर्टी टू बोलते हैं। इथरनेट को R S four forty eight forty five बोलते हैं, फोर एटी फाइव बोलते हैं। तो ये सब चीज़ें बाद में आएगी। A T M, F D D I, fibre distributed interface, वो सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोगों ने पूरी अच्छी तरीके से समझ लिया कि हम लोग का इनपुट डिवाइस क्या होगा। इनपुट डिवाइस वो होगा जिससे हम किसी भी प्रोसेसिंग यूनिट में डेटा को इन करते हैं, डेटा को इन करते हैं। ये सारे एग्जांपल्स आप देख लो, इसमें कंफ्यूज मत होना। और वैसे अगर कंफ्यूज हो भी जाते हो तो याद रखना कि टच स्क्रीन क्या है। देखो अब टच स्क्रीन जो है, टच स्क्रीन बहुत अच्छा एग्जांपल यहाँ पे देखिए। टच स्क्रीन, जब आपने कोई भी मोबाइल लेते हो, मोबाइल पे आप टच करके इनपुट देते हो ना, अब ये मत बोलना वहां पे कि नहीं इस पहले डिस्प्ले मुझे दिखता है इसलिए डिस्प्ले दिखता है तो सर वो आउटपुट होना चाहिए। बिल्कुल ही है, बिल्कुल ही है, लेकिन टच स्क्रीन बोला गया है, आपका स्क्रीन नहीं बोला गया है। टच स्क्रीन मतलब आपको टच करके इनपुट देना है, तो ये आपका इनपुट डिवाइस हुआ, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना, इसमें कुछ भी देख लोगे आप कर लोगे। चलो एक एक बार देख लेते हैं सारे एग्जाम्पल्स को, जितने भी इनपुट डिवाइस हैं सबको एक एक बार पढ़ लेते हैं। keyboard, keyboard क्या होता है? Keyboard is the most fundamental input device for any computer system, जो कि डेटा को computer में डेटा डालने के लिए यूज की जाती है। और देखो keyboard भी ना, keyboard का भी एक कंसेप्ट है। देखो keyboard को लोग बहुत बोलते थे क्वर्टी पैड, मोबाइल जब आया था पहली पहली बार तो बोले थे क्वर्टी, क्वर्टी आपका क्वर्टी नंबर पैड है क्या? क्वर्टी नंबर पैड क्या है? ये कुछ नहीं है, ये ये keyboard पे फर्स्ट सिक्स नंबर है। keyboard अगर खोलोगे तो देखोगे इस सीरीज में रहता है Q W E R T Y. अच्छा एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आता होगा क्यों ये ऐसे करके ए बी सी डी करके क्यों नहीं है, ठीक है, ये सोचना कि ए बी सी डी करके क्यों नहीं है और Q W E R T Y करके क्यों है, क्यों नहीं अरेंज्ड है। फिर देखो mouse, mouse क्या है? Mouse is use to the input data by the sending a signal to the computer. क्या होता है, आप mouse को जैसे ही एंटर दबाते हो, mouse में दो क्लिक होते हैं, लेफ्ट क्लिक राइट क्लिक होता है। अगर आप लेफ्ट क्लिक करके कुछ भी ऑप्शन आता है फिर उसको क्लिक करते हो, राइट क्लिक करके एंटर कर देते हो, तो बेसिकली एंटर करते हो और ये ये भी जो भी आप प्रोसेस करते हो, जो प्रोसेस करते हो उस प्रोसेस का मेन फंक्शन क्या है? प्रोसेस फंक्शन ये है कि आप computer को एक सिग्नल भेजते हो कि आप इस टास्क को परफॉर्म करो mouse के थ्रू। mouse के थ्रू आप एक सिग्नल को भेजते हो कि computer को आप डायरेक्ट करते हो कि आप इस चीज़ को टास्क को परफॉर्म करो, ठीक है। A mouse is used to input data by sending a signal to the computer based on the hovering the cursor. Cursor को हॉवरिंग मतलब ऐसे ऐसे जैसे मैं ये इसको यहाँ से यहाँ घुमा रहा हूँ ना, ये हॉवरिंग है, ठीक है। And selecting with the left mouse button, the left mouse button acts as a enter button, the right mouse button can be selected and will often pop up a window of the choices. तो ये सब चीज़ें क्या करता है, जब आप mouse क्लिक करो, ये सब क्वेश्चन देखो छोटे छोटे क्वेश्चन है, आपको दिमाग में रखना है। Mouse के राइट क्लिक करने से क्या होता है, mouse के राइट क्लिक करने से आपके ऑप्शंस लिस्ट आ जाती है। ऑप्शंस लिस्ट को आप सेलेक्ट करने के लिए लेफ्ट बटन को प्रेस करते हो। जो भी थोड़ा बहुत भी computer यूज कर रहा है इसको पता होगा, लेकिन मैं मान के चला हूँ कि आपको computer के बारे में कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। फिर ट्रैक बॉल्स होता है, ट्रैक बॉल्स क्या होता है, एक पैड है, पैड पे आपके बॉल ऐसे हैं, आप जिधर जिधर लोकेट करोगे, मूव करोगे आपके computer पे वो पॉइंटर इधर उधर मूव होगा, सेम एग्जैक्टली द सिंक में रहेगा इसके मूव होने के, उसको यूज करते हैं। बार कोड रीडर क्या होता है, देखो आप कभी मोर पे किसी भी मेगा स्टोर्स पे जाते हो, वहाँ पे आपको एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, वो खट से आपके सामान पे लगे हुए जो बार कोड होते हैं उस पर लाइट मारता है और उसका डिटेल ले लेता है कि ये कितना आइटम आपने लिया है, कौन सा आइटम लिया है, इसकी प्राइस क्या है, ये आइटम है, इसकी प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ है, आपने एक क्वांटिटी लिया है, ऐसे करके फिर दोबारा लाइट मार देगा, यहाँ पे दो क्वांटिटी हो जाएगी। तो वो भी क्या हो रहा है, बेसिकली वो computer को सिग्नल दे रहा है, computer को सिग्नल दे रहा है मतलब computer को डेटा दे रहा है, और जो भी computer को डेटा देगा उसको क्या बोलेंगे, input device. Very good. Then digital camera, digital camera से क्या होता है, अब देखो डिजिटल कैमरा computer के लिए इनपुट डिवाइस है, लेकिन डिजिटल कैमरा इटसेल्फ में एक आउटपुट डिवाइस है। क्यों? डिजिटल कैमरा से क्या करते हो आप, फोटो खींचते हो, फोटो खींच के आप देख ला, देखते हो, फोटो को देखते हो ना, फोटो को जब आप इसमें देखते हो, डिजिटल कैमरा जिसमें स्क्रीन है वो स्क्रीन आपके लिए आउटपुट हो सकता है, लेकिन डिजिटल कैमरा को जब फोटो खींच के आप computer में लगाते हो, लैपटॉप में लगाते हो, तो वो इनपुट डिवाइस है, ठीक है। जॉयस्टिक, जॉयस्टिक तो आप जानते ही हो, जॉयस्टिक रहता है खेलने वेलने के लिए आपको काम आ जाता है, या आपको किसी भी गेमिंग, गेमिंग के लिए काम आ जाता है, ठीक है, या किसी कभी कभी कुछ सॉफ्टवेयर डिजाइन करो आप, गेमिंग सॉफ्टवेयर, उसमें यूज होता है जॉयस्टिक्स का, तो वो भी आपका इनपुट डिवाइस है। माइक्रोफोन, जैसे मैं अभी ये वीडियो बना रहा हूँ, इस वीडियो बनाने में मैं अपने साउंड्स को, अपने साउंड वेव्स को इलेक्ट्रिकल एनर्जी वेरिएशंस के कारण एम्पलीफाई कर रहा हूँ, ट्रांसमिट कर रहा हूँ, रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रिकॉर्ड करके आपको अपलोड करूँगा यूट्यूब पे। ये माइक्रोफोन क्या हुआ, मेरे लिए इनपुट डिवाइस हुआ, ठीक है। स्कैनर इनपुट डिवाइस है। वेबकैम, अगर मैं अब यहाँ पे अपने वीडियो के साथ अगर क्या वीडियो बनाना शुरू कर दूँ, मैं वीडियो के साथ आपको ये वीडियो देने लगूँ, मेरा भी वीडियो आने लगेगा, तो वेबकैम क्या होगा, मेरे लिए इनपुट डिवाइस होगा। आप जब उस वीडियो को देखोगे तो आपको लगेगा कि वो आपका आउटपुट डिवाइस है, लेकिन मेरे लिए वो इनपुट डिवाइस है। Then O C R, optical character recognition, O M R, optical mark, ये जो पहले शीट आती थी O M R sheet, O M R sheet याद है आप लोगों को, जिसमें आप लोग पहले एग्जाम देते थे, रेड प्रिंटेड फॉर्मेट है, उसमें आंसर्स के फॉर्मेट बने हुए हैं, आप उसमें टिक करते थे, उसको ऑप्टिकल मार्क रीडिंग जिसको बोलते हैं, इस पूरे पूरा ओ एम आर शीट को लगा दिया जाता था, उससे आपकी स्क्रीनिंग हो जाती थी, इवैल्यूएशन हो जाता था, मार्क्स आ जाते थे। गेम पैड, ये सब आपके इनपुट डिवाइस है, ठीक है। फिर आउटपुट डिवाइस, देखो आउटपुट डिवाइस अभी computer के लिए आप इतना समझ लो, computer monitor, जिसमें आपका डेटा डिजिटली डिस्प्ले हो रहा है। प्रिंटर प्रिंटेड फॉर्मेट में, स्पीकर में वॉइस आ रहा है, प्रोजेक्टर में सेम चीज़ आ रहा है आपके digital display, sound card, video card, ये सब आपके आउटपुट डिवाइस हैं, ठीक है। monitor, monitor की बात जहाँ तक करते हो, monitor क्या है? monitor एक टीवी है। टीवी में क्या होता है, आपको जो भी डिस्प्ले दिखला रहा है computer पे, डिस्प्ले आप देख सकते हो, डिस्प्ले को आप व्यू कर सकते हो, डिस्प्ले को आप प्रिंट आउट कर सकते हो, वो सब आपके डिस्प्ले मॉनिटर्स होते हैं। मॉनिटर्स देखो दो तरीके के हैं, और मॉनिटर्स देखो, monitor का भी जो है, monitor भी बढ़ते गया, धीरे धीरे monitor भी डेवलप हुआ, ठीक है। डेवलप कैसे हुआ देखो, पहले सी आर टी ट्यूब्स आते थे। पहले के monitor अगर आप लोग देखो, मैं उसका आपको क्रॉस सेक्शनल व्यू बना रहा हूँ। पहले के मॉनिटर्स ऐसे आते थे, ये टेबल है, मैं इस साइड, आदमी इस साइड बैठा हुआ है, मतलब वो इधर की तरफ देख रहा है, ठीक है, इसका ये आई साइट है। ये जो monitor होते थे ये पीछे इतने बड़े बड़े से डब्बे रहते थे। यहाँ पे ये कैथोड ट्यूब्स होता था, कैथोड ट्यूब्स। होता क्या था, जब एक, एक साइड से दूसरे साइड तक इलेक्ट्रिक सिग्नल भेजता था, थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको, हालांकि जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी नहीं है, लेकिन एक नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से जान लो। ये आपका monitor का फ्रंट एंड है, ये monitor का बैक एंड होता था। monitor ऐसे टेबल पे रखा रहता था, ठीक है, यहाँ पे आदमी इसको देखता था, ठीक है। ये जो पीछे जो इतना बड़ा बॉक्स देखते थे, उसमें क्या होता है, एक लाइट रहती है, एक ट्यूब मान लो, समझ लो, एक लाइट सिग्नल यहाँ से लेकर वहां तक पास होती है। इस सिग्नल्स में उसको ये, उसके जो भी मतलब डिस्प्ले आता है CPU से, उसको पता है कि ये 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 लाइट ग्लो करनी है, ठीक है, जो भी डिस्प्ले करना है वो डिस्प्ले हो जाता था। बाद में ये टेक्नोलॉजी जो कि सीआरटी इतनी इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी थी, पीछे का पूरा पूरा एक देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, is a vacuum tube containing one or more electron guns and a phosphorescent screen used to view images, इस तरह देखते थे। लेकिन बाद में ये चीज़ें को डेवलप करके नई टेक्नोलॉजी के साथ टीएफटी स्क्रीन, टीएफटी सुना होगा आपने, thin film transistor liquid crystal display, LCD display. अब इसमें क्या होता है, यहाँ पे यही चीज़ जो आपको पहले इसके दिखती थी, लाइट के कारण दिखती थी, वैक्यूम के कारण दिखती थी, अब यहाँ पे लिक्विड क्रिस्टल्स हैं। अब लिक्विड क्रिस्टल्स को कभी कभी आप देखना अपने टीवी में प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको लिक्विड क्रिस्टल्स फैलता हुआ दिखाई देगा, ठीक है, ट्राई मत करना monitor में, ठीक है। That uses the thin film transistor technology to improve the image quality such as the addressability and the contrast, ठीक है, थोड़ा और अच्छे करने के लिए। फिर प्रिंटर की बात आई, printer is output device, printer भी एक आउटपुट डिवाइस है। अब प्रिंटर में दो तरीके के प्रिंटर होते हैं, हालांकि देखो इसमें भी प्रिंटर में भी नॉन इंपैक्ट प्रिंटर के भी बहुत टाइप्स हैं, लेकिन उतना आपको जानने की जरूरत नहीं। इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है, देखो आप लोगों ने पहले टाइपराइटर मशीन को देखा है ना, टाइपराइटर मशीन में क्या होता था, एक कांटा उठता था, उस कांटा जाकर पेज पे मारता था, और जो वो पेज पे मारता था वो वहां पे उसका इम्प्रिंट हो जाता था, ठीक है। बिल्कुल यही टेक्नोलॉजी एक प्रिंटर थी, एक रिबन हुआ करता था, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर बोलते थे उसको। वो जाता था ठक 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 मारता, और वो टी ची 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 करके आवाज़ आती रहती थी, वो प्रिंटर को डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर बोलते थे। तो इसका मतलब जब आपका प्रिंटेड जो है against an ink ribbon to mark the paper. जब एक पेपर को आपका प्रिंट हेड जाकर हिट करता है, प्रिंट हेड जाकर मार्क हिट करता है, उसको इम्पैक्ट प्रिंटर बोलते हैं। इम्पैक्ट मतलब इम्पैक्ट होता था पेपर से। लेकिन अब क्या हो गया, अब क्या है, अब कार्ट्रिज बना हुआ आ गया। अब अब कार्ट्रिज थोड़ी नहीं जाकर पेपर को हिट करता है, कार्ट्रिज क्या करता है, बस पेपर पे जैसे भी उसको सिग्नल मिला उस तरीके से इंक को स्प्रेड कर देता है और आपको वही चीज़ दिखने लगती है जो कि आपने प्रिंट दिया हुआ है, ठीक है। तो ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर हो गया, ये आउटपुट डिवाइस हो गया, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने अगर एक बार इसको अगर एक बार छोटा सा शॉर्ट रिव्यू करते हैं, शॉर्ट रिव्यू में अगर आप देखो हम लोगों ने कल देखा था, यहाँ डिस्प्ले हो रहा है कि नहीं, कलर आपके लिए विजुअल है कि नहीं, एक बार देख लेना। कल आपने देखा था, हम लोगों ने देखा था कि कैसे जो है generation of computers, generation of computer आया, कैसे इवोल्यूशन हुआ computer का, जनरेशन वन टू थ्री फोर फाइव हम लोगों ने देखा था। फिर हम लोगों ने नाम पढ़ा था फादर ऑफ computer कौन है, किसने आर्किटेक्चर लाया, किसने इंटीग्रेटेड सर्किट लाया, किसने ट्रांजिस्टर्स लाया। और आज हम लोगों ने देखा computer के कंपोनेंट्स के बारे में। computer के कंपोनेंट्स के बारे में मतलब दो कंपोनेंट्स, इनपुट और आउटपुट में बेसिकली क्या डिफरेंस है, इनपुट डिवाइस क्या होता है, आउटपुट डिवाइस क्या होता है, इनपुट डिवाइस के एग्जांपल्स क्या है, आउटपुट डिवाइस के एग्जांपल्स क्या है और क्या डिफरेंस है इनपुट और आउटपुट में, ये चीज़ हमने देखा। इसके कुछ क्वेश्चंस अगर बनते हैं तो हम लोग क्लास थर्ड में इसको देख लेंगे, ठीक है। फिलहाल आप लोग जो है एक बार, हाँ आप लोग चाहो तो ये टेस्ट ambitiousbaba डॉट कॉम पर जाकर जो है मॉक टेस्ट ज्वाइन कर लो, ठीक है। और आपके computer से क्वेश्चन से इतना याद रखो, computer क्लासेस जो अभी आप इस यूट्यूब वीडियो के थ्रू देख रहे हो, इस यूट्यूब वीडियो के देखने के बाद से आप अपने computer क्लासेस, computer की पढ़ाई नहीं करोगे, computer की पढ़ाई आपकी यहीं पे कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। ओके, टिल देन हम लोग क्लास थर्ड में मिलेंगे। Thank you, thanks a lot.